हेलो फ्रेंड्स आज हम एक नोबिल पढ़ेंगे दोस्तों जिसका नाम है विलेट विलेट जिसे लिखा है चारलेट ब्रांटे ने दोस्तों विलेट एक विक्टोरियन लिटरेचर की एक नोबिल है जो 1853 में पब्लिस हुई थी इसमें दोस्तों जो में लीड कर रही है वो एक लड़की है जिसका नाम है लूसी सौनवे जो की 40 साल की है और ये अभी 40 साल की हो गई है और काफी उदास है क्योंकि इनका लवर मर चुका है और ये अपनी जिन्दगी एकांत में बिता रही है इसमें हम बेसिकली यह कहानी देखेंगे दोस्तों के किस तरह उसकी जिन्दगी आगे बढ़ी और कैसे उनकी लवर लव हुआ और कैसे उनकी मृत्ति हो गई यह सब नॉबल की स्टोरी को जानने से पहले हमें चार्लेट ब्रॉंटे के बारे में जानना चाहिए चार्लेट ब्रॉंटे जिन्होंने इसे लिखा है उनका जन्म हुआ दोस्तों 21 अप्रील 1816 में UK में इनका जन्म हुआ लंडन की यह रहने वाली थी 31 मार्ज 1855 UK में इनकी मृत्ति हो गई यह एक नोबलिस्ट रही दोस्तों पोएट रही और गवर्नेंस भी रही इनके मोस्ट फीमस नोटिबल वर्क थे जैनी एरा और विलेट जिसे हम आज पढ़ेंगे वो है विलेट दोस्तों और लास्ट में दोस्तों कॉरलेट बरॉंटा का निकनेम कुरियर बैल था ये तो हो गया दोस्तों कॉरलेट बरॉंटा के बारे में आए हम विलेट के केरेक्टर्स को जानते हैं विलेट के सबसे पहले करेक्टर है लूसी सौनवे जो की इसकी हिरोईन है इसकी बाद दोस्तों मिसस ब्रॉंटे जो की डॉक्टर जॉन ग्राहम बल्टन की मा होती है मिसस ब्रॉंटे के ही घर में ये लोग रहते हैं और मिलते हैं जैसे की एक और है पॉलीना हो वो से पॉली के नाम से जाना जाएगा मिसिस मार्चन जो की लूसी को नौकरी पे रखती है इसके बाद छटे करेक्टर आते हैं गी ने रेवा फांसवे जो की दोस्तों हमारे हिरोईन लूसी को नौकरी पे रखती है एक गवर्मेंट गर्ल स्कूल में और लास्ट में आते हैं मिस्टर पॉल जिस से लूसी को प्यार होता है और यही है दोस्तों जो अंतिम में नहीं रहेंगे और जिसकी यादों के सारे लूसी रहेगी तो आएए दोस्तों हम स्टोरी की सुरुआत करते हैं स्टोरी की सुरुआत होती है दोस्तों स्टोरी की सुरुवात होती है दोस्तों, ब्रेडन नाम की प्लेस में या 993 पेजिस की नोवल है आई ये सुरुवात करते हैं। ब्रेडन में लूसी सौनवे रहती है, मिसस ब्रेटन रहती है और उनका बेटा डॉक्टर जॉन ग्राहम ब्रेटन रहता है और पॉलीना होम रहती है जिसे हम पॉली के नाम से जानेंगे दोस्तों ये सब एक ही जगा पे रहते थे ब्रेडन में जो की मिसस ब्रेटन का घर था अब इनके घर में ये लोग रहा करते थे पर तभी पॉलीना होम के फादर जो होते हैं दोस्तों वो उसे बुला लेते हैं यानि मिस्टर होम उसे बुला लेते हैं क्योंकि उसे और उसके फादर यानि पॉली और उसके फादर Mr. Home को अब्रॉड जाना रहता है तो वहां से पॉली चली जाती है पॉली के जाने के कुछी दिन बाद लूसी भी वहां से चली जाती है दोस्तों और काफी साल भी जाता है अचानक निउज आता है कि जो लूसी है वो काफी ज़्यादा गरीब हो गई है उसके साथ एक disaster tragedy हो गई है जिससे वो homeless हो चुकी है और moneyless भी हो चुकी है इसके बाद entry होती है Miss Marchmont की जो कि उसे एक job देती है पर वो उस job से irritate होने लगती है दोस्तों क्योंकि वो जो lady होती है वो handicap होती है और वो साम को बैठ करके 30 साल पुराने अपने lover की कह पहानी बताते रहती है वो बुड़ी और वो उससे सुन सुन कर पक जाती है पर उसका काम होता उसका caretik करना इसलिए वो Lucy सुनती रहती है पर एक दिन खबर आती है जब Lucy garden में होती है कि Miss Marchmont नहीं रही उसके बाद Lucy वहां नहीं रुखती और चुपचा बोट लेकर के चली जाती है बेल्जियम पहुचकर उसे France तो नहीं आता था फ्रेंच भासा नहीं आती थी दोस्तों पर वहां से वो Nobel का title में पहुचती है यानि उस place पे विलेटिब पे जो कि एक village है वहां पे वो Madam Big से मिलती है जो कि एक English girls school चलाई करती थी वहां पे Lucy को एक teacher as a point कर लिया जात है और वो वहां पे रहने लगती है अब आगे होता यह है दोस्तों कि जब Madam Big Lucy को teacher as a English tutor काम दे देती है तब उसे पता चलता है कि उसे जो college दिया गया girls college उसमें एक girl है जिसका नाम है गैनेवा फासवे अभी जो गैनेवा फासवे होती है दोस्तों यह प्यार में पढ़ जा और रोज रोज यह लोग मिला करा करते थे यानि डॉक्टर जॉन और वो लड़की जेनेवा फासवे एक पीछे के रास्ते में मिला करते थे तभी मिस Lucy को उसका पता चल जाता है और Lucy को देखकर वो भाग जाती है बाद में उसे पता चलता है कि वो जो girl थी यानि डॉक्ट लड़की या बाद जब डॉक्टर जॉन को पता चलती है दोस्तों कि वो जिसे प्यार करता था वो बेवफा थी तो वो वहाँ से जाने लगता है तभी Lucy उसे समझाती है तभी डॉक्टर जॉन और Lucy जो होते हैं वो अच्छे दोस्त बन जाते हैं क्योंकि डॉक्टर जॉन क जब दिल तूटा था तभ Lucy उसे अच्छे से समालती है अब Lucy जो और डॉक्टर जॉन जो होते हैं दोस्तों वो मिलने लगते हैं और डॉक्टर जॉन और कोई नहीं दोस्तों जो मिसस ब्रिटेन थी ना जिसके घर में Lucy रहा करती थी सबसे पहले उसी का बेटा था जिसका मै Lucy उसे पहचान गई और उसकी द्रोस्ती और भी गहरी हो गई तभी Lucy को डॉक्टर जॉन जो है वो एक लड़की से मिलाने ले जाता है उसी पॉली नाम की लड़की से यानि की पॉली ना होम से जो की उस घर में रहा करते थे ये लोग तीन लोग रहा करते थे ना दोस्तों तो वो पहली तो मिल गई Lucy अब डॉक्टर जॉन भी मिल गया उसका बेटा मिसेस ब्रिटन का बेटा अब बची पॉली ना होम उसे भी लोग ये लोग मिल लेते हैं जब पॉली ना होम के घर Lucy पहुचती है काफी सालों बाद मिलने के लिए तब वो अपना टाइटल बदल चुकी होती है क्योंकि उसके जो फादर होते हैं मिस्टर होम जो थे दोस्तों उसका जो है वो बेशन पैरे में उसका टाइटल बदल जाता है बेशन पैरे में उनका टाइटल बदलता है क्योंकि अब वो एक कॉंटेंट हो चुके हैं और इसी के कारण जो Lucy होती है दोस्तो उसको confusion हो जाता है पर पॉली उसे पहचान लेती है और बताती है पॉली ना होम की मैंने अपना title बदल लिया है इस कारण से मेरे फादर के तरक्की के कारण से content बन जाने के कारण से पर मैं तुम्हें पहचान गई लूसी इसके बाद लूसी को या पता चल जाता है दोस्तों कि डॉक्टर जॉन और पॉली प्यार में है तो वो उन दोनों की साधी करवा देती है अब लूसी अपने कॉलेज वापस आती है तब वो मिस्टर पॉल के प्यार में पढ़ जाती है जो की बेटे होते हैं जेनेवा फासवे दोस्तों जिसने लूसी को वाहँ पे नौकरी दो पर मिसिस फासवे को उनका आना मनजूर नहीं था उनहें क्या दोस्तों कुदरत को भी या मनजूर नहीं था और एक्सीडेंट हो जाता है मिस्टर पॉल का और ये वही दृश्ष है जब उनका सिब डूब जाता है ये कैसे होता है दोस्तों? यह हम आगे जानते हैं कि जब मिस्टर पॉल और लूसी मिलते हैं दोस्तों तो मिसिस फास्वे जो कि मिस्टर पॉल की मा होती है उन्हें यह सब पसंद नहीं होता कि वो उसका बेटा लूसी से मिले और बात करे क्योंकि मिस्टर पॉल जो होता है दोस्तों वो वहाँ पे इंग्लिस प्रोफेशर होता है और ओनर भी होता है उस गर्ल्स बोर्डिंग स्कूल का और लूसी सिर्फ एक टीचर थी वो भी उसका बैग्रोंड का पता नहीं कि वो कहां से आई थी वो तो मिस्टर पॉल और लूसी अब भ्यार में पढ़ चुके थे और काफी दूर निकल चुके थे और एक दूसरे के हो चुके थे पर दोस्तों मिस्टर पॉल जो होती है वो क्या करती है कि वो तो ओनर होती है तो स्कुल के सारे लोगों को लगा देती है ताकि किसी तरह मिस्टर पॉल को वहां से लूसी के सामने से दूर किया जा सके पर मिस्टर पॉल नहीं दूर होते अन्तिम प्रयास में Mr. Paul को West Indies वो लोग भेज के ही रहते हैं वो लोग भेजना तो उन्हें चाहते थे विलेट से इंगलैंड तक लेकिन वो इंगलैंड नहीं जाना चाहते थे इसलिए Mrs. Fastway जो होती है Mr. Paul की मा वो किसी तरह Mr. Paul को West Indies भेज देती है इधर Lucy को वो छोड़ कर नहीं जाना चाहते थे पर वो कहते हैं Lucy को कि तुम यह स्कूल चलाओ या बोर्डिंग स्कूल मैं वापस जरूर आऊंगा अब काफी साल बीद जाते हैं दोस्तों Lucy अब उस छोटे से बोर्डिंग स्कूल को एक बोर्डिंग स्कूल में बदल देती है काफी बड़ा बोर्डिंग स्कूल में इसके बाद यह खबर भी आ जाती है कि Mr. Paul वापस आ रहे हैं Lucy काफी खुस हो जाती है पर यह खुसी भी सैथ भंगवान को मंजूर नहीं थी दोस्तों और अचानक पता चलता है कि Mr. Paul जिस सीप से इंग्लैंड यानि West Indies से वापस आ रहे थे विलेटे उस सीप का एक्सिडेंट हो गया वो डूब चुका और Mr. Paul भी उसमें डूब गये अंतीम में बस यही दिखाया जाता है दोस्तों कि इसकी एक हैपी इंडिंग हुई है और जो मिस लूसी जो है वो याद कर रही है अपने लवर को और अंतीम में इस नोविल की रैटर ब्रॉंटी ने लिखा है दोस्तों कि इसे टैंपेस्ट के यानि विलियम सेक्सपियर के टैंपेस्ट के एरियल ने खा लिया उस सीप को और लास्ट में दोस्तों लूसी मिस्टर पॉल के साथ तीन साल बिताय यादों के सहारे रहती है और यही पे नोबल खत्म होती है अच्छा लगा हो सबस्क्राइब करें लाइक करें सेयर करें थैंक यू दोस्तों आपने मुझे सुना मैं आप से मिलूगा नेक्स टोरी में तब तक के लिए बाबाई